करने की कोशिश की है। पुलिस ने भाई की तहरीर पर दर्ज किया है केस। दो आरोपियों को गिरफ्तार करके जेल भेजा गया है। दो आरोपी इसमें अरविंद पकड़ लिए गए हैं बदायूं वाले मामले में।
जी, मैं आपको बताना चाहूंगा, पूरा मामला सहसवान कोतवाली इलाके के एक गांव का है। यहाँ की रहने वाली एक किशोरी जा रही थी, इसी दौरान दो युवकों ने उसे पकड़ा और उसके साथ बदसलूकी की और उसके साथ उत्पीड़न करने का प्रयास किया गया। इस पूरे मामले में वीडियो वायरल होने का पुलिस ने संज्ञान लिया। पुलिस ने पीड़िता के भाई की तहरीर के आधार पर दो लोगों का मामला दर्ज किया और गिरफ्तारी करके उन्हें जेल भेज दिया है और फिलहाल अन्य आरोपियों की तलाश कर रही है।
शुक्रिया अरविंद कुमार इस इंफॉर्मेशन के लिए।
कुछ नहीं करने दूंगा।
क्या कर रहे हैं?
कुछ ना बात करने के लिए ऐसा
इन दोनों को पकड़ लिया गया जिसे आप देख रहे हैं।
बात सुनोगे मेरी एक मिनट,
बात तो सुनो मेरे,
मेरी बात तो सुनो।
जो भी चाहो तुम सो कर सकते हो। सहसवान चलो मीडिया वालों को बुला लो, पर मैं कुछ नहीं करने दूंगा।
क्या कर रहे हैं?
कुछ ना बात करने के लिए ऐसा एक मिनट, बात सुनोगे मेरी एक मिनट,
बात तो सुनो मेरे,
मेरी बात तो सुनो।
जो भी चाहो तुम सो कर सकते हो। सहसवान चलो मीडिया वालों को बुला लो, पर मैं कुछ नहीं करने दूंगा।
क्या कर रहे हैं?
कुछ ना बात करने के लिए ऐसा एक मिनट, बात सुनोगे मेरी एक मिनट।
बात।
छेड़खानी की बढ़ रही वारदातों को लेकर पुलिस अब सख्त हो गई है और होना भी चाहिए। जिस तरह की तस्वीरें बार बार सामने आ रही हैं, अगर पुलिस सख्त नहीं होगी तो हम सुरक्षित नहीं रहेंगे, हमारी बहू बेटियां सुरक्षित नहीं रहेंगी। यूपी पुलिस ने मनचलों को ढूंढ ढूंढ कर सबक सिखाना शुरू किया है। हम आपको उन्नाव, कानपुर और मेरठ की तीन तस्वीरें दिखा रहे हैं जहां पुलिस शोहदों की जमकर धुनाई कर रही है। और ध्यान ये देना है पुलिस को कि उन लोगों पर भी एक्शन लेना है जो कार से छेड़खानी करते हैं, जो खुद को दबंग दिखाते हैं, जो दबंग बनने का दावा करते हैं, उनके खिलाफ भी एक्शन लिया जाना चाहिए। और वो लोग जो बहुत तेज और बहुत लाउड में हॉर्न बजाते हुए बुलेट चलाते हैं, कार्रवाई उनके खिलाफ भी करनी चाहिए। ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं उन्नाव की है। छेड़छाड़ के खिलाफ एक्शन में है एंटी रोमियो स्क्वाड। मनचले को पीटा है और पीटना भी चाहिए। महिला सिपाही ने शोधे को जमकर पीटा है। पार्क के बाहर खड़े शोधे की पिटाई की गई है। उन्नाव पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है।
घर जाना था, मौसी घर चले जाओ ना, फिर यहाँ क्या घूम कर।
दरअसल लड़का बता रहा था कि मौसी के घर जाना है, इस पर महिला सिपाही ने उसे मारा पीटा है। और ये तस्वीरें कानपुर की देख रहे हैं आप। कानपुर में शोहदे की चप्पलों से पिटाई की गई, जूतों से पिटाई की गई। महिला सिपाही ने बीच रोड मारा पीटा है।
और इसके बाद आपको मेरठ लिए चलेंगे। मेरठ की तस्वीरें बल्कि स्क्रीन पर आ चुकी हैं। मेरठ में कप्तान के आदेश के बाद एंटी रोमियो स्क्वाड सक्रिय हो गया है। एंटी रोमियो स्क्वाड के तहत पार्क और कॉलेजों के बाहर शोधों की धरपकड़ की जा रही है। शोधों पर पुलिस ने सूरजकुंड पार्क में उठक बैठक करवाई है, जो शोधे यहां पर मिले हैं। खबर अब आपको ललितपुर से बताएंगे, जहां तीन शोधों ने स्कूल जा रही नाबालिग छात्रा से छेड़छाड़ की। पांच दिन से लगातार छात्रा से शोहदे छेड़छाड़ कर रहे थे। लड़की ने शोहदे की शिकायत अपने मां बाप से की, जिसके बाद शोहदों की जमकर पिटाई कर दी गई। मामले की तहरीर पर पुलिस ने एक को गिरफ्तार किया है। यह पूरा मामला सदर कोतवाली क्षेत्र के सिविल लाइन का है।
ये लड़का हमें पाँच दिन से बहुत परेशान कर रहा है और आज बोल रहा था कि आज अपना नाम बताओ, नंबर दो, ऐसे बोल रहा था। बोल रहा था आज हम तुम्हें देख लेंगे।
खबर आजमगढ़ से है, जहां युवती की हत्या कर शव मिलने से हड़कंप मच गया है। आपको ये बता दें कि युवती की हत्या कर शव को बांध के किनारे फेंक दिया गया। ये नाबालिग किशोरी थी, इसकी एज पंद्रह से सोलह साल थी, जैसा कि एस पी त्रिवेणी सिंह भी बता रहे हैं। जिसके बाद रौनापार थाना क्षेत्र के महुला गढ़वाल बंधे के किनारे अर्धनग्न अवस्था में शव मिला है। आशंका है कि इसके साथ RAPE किया गया होगा। बुलंदशहर में छात्रा को अगवा कर गैंगरेप किया गया है। एस एस पी से मिला पीड़ित परिवार, परिवार ने सुरक्षा की गुहार लगाई है। एस एस पी ने पीड़ित परिवार को एक गनर दिया है। आरोपियों से मिल रही जान से मारने की धमकी। ग्रेटर नोएडा क्षेत्र से मिला था छात्र का शव, छात्रा का शव मिला था और उसके बाद दबाव बनाया जा रहा था।
चलेंगे नहीं, आपका चेहरा ब्लर कर दिया जाएगा।
वही मिली थी केस वापस ले लो, ये कर दो, मतलब हम मार देंगे। तो हमने अपने बच्चों को इसलिए अलग करना ही उचित समझा। सुरक्षा के लिए एस एस पी ने एस एस पी साहब ने सुरक्षा के लिए बोला है कि तुम्हारे लिए गनर मिलेगा।
नहीं, क्या कारण था जो आप घर छोड़ के गए थे? पलायन क्यों किया था आपने?
हमारी ये वजह है कि हमारे को एक तो कि घर की सुरक्षा के लिए वो चाहिए, क्योंकि हम यहाँ से जो उठे हैं इसलिए उठे हैं क्योंकि हमें धमकी दी गई है यहाँ पर कि या तो हमारा केस वापस ले लो और या आदमी मारने में पाँच ही मिनट लगती है।
गाजीपुर में लोगों ने लूट कर भाग रहे दो लुटेरे को पकड़ा है। दोनों लुटेरों को लोगों ने जमकर मारा पीटा है। ज्वेलरी शॉप से छिनैती करके ये भाग रहे थे। आरोपी पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है।
पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार किया है। ध्यान ये दीजिएगा, ज्वेलरी शॉप से छिनौती करके ये आरोपी भाग रहे थे। पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार किया है। सी सी टी वी कैमरे में ये वारदात कैद हो गई थी। ज्वेलरी शॉप से छिनौती करके ये भाग रहे थे, जिसके बाद लुटेरों की पिटाई की गई है। पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार किया है। ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें हैं जो आप देख रहे हैं। लुटेरों को पकड़ा गया दौड़ाकर, उसके बाद पुलिस के हवाले कर दिया गया। गाजीपुर की तस्वीरें हैं। ज्वेलरी शॉप से छिनैती करके, देखिए अब तस्वीरें हम आपको दिखाएंगे कैसे छिनैती कर रहे थे और उसके बाद भाग खड़े हुए। लखनऊ में महंगे हो गए हैं प्याज। दो बोरी प्याज, पंद्रह किलो लहसुन, ये चोरी भी हो गए हैं महंगे होने की वजह से। दो बोरी प्याज और पंद्रह किलो लहसुन चोरी हुए हैं। आलमबाग के मवैया में दुकान से प्याज चोरी हो गई। दुकान की जाली काटकर प्याज और लहसुन निकाल ली गए। पीड़ित दुकानदार वीरेंद्र ने इस बात की जानकारी थाने में दी और तहरीर लिखवाई। चोरों ने प्याज उड़ा दिए।
थाना आलमबाग के अंतर्गत चौकी मवैया में खुले में एक व्यक्ति वीरेंद्र कुमार साहू अपना प्याज और लहसुन रख के चले गए थे। बाद में वो घर चले गए। जब वापस आए तो उनका वो सामान गायब था, जिसकी उन्होंने सूचना दी, जिस पर चौकी इंचार्ज मवैया गए और उन्होंने कुछ संदिग्ध व्यक्तियों को पहचान कर ली है। शीघ्र ही घटना का खुलासा हो जाएगा।
खबर बांदा से है, जहां प्याज के बढ़े दामों ने लोगों के आंसू निकाल लिए हैं। प्याज सौ रुपए किलो बिक रही, राजधानी लखनऊ में एक सौ बीस रुपए प्रति किलो बिक रही है। प्याज की बढ़ती कीमतों की वजह से लोगों ने प्याज खाना भी बंद कर दिया है, जिसके चलते प्याज की बिक्री में भारी गिरावट आई है।
यहाँ भाई लोग कहते हैं कि ये बीस रुपये वो दे तो कहाँ से दे पाएंगे? आप यहाँ कमाने के आए हैं कि गंवाने के लिए आए हैं? वो तो कमाने के लिए आए हैं।
तो आप प्याज कोई नहीं खरीदता क्या?
प्याज कोई नहीं खरीदता है।
फिर
कहते कि कहते बीस के पाव दो तो कहाँ कर कहाँ से पाएंगे?
बिकती है
पहले मैं पाँच पाँच किलो लेता, पाव को नहीं लिया था तू लेता।
काहे?
कहाँ कर महंगी है भैया।
पर प्याज का रेट इतना हाई सुन के मैंने सोचा कि अब कुछ दिनों से तो ज़्यादा लेते थे पहले, लेकिन अब बहुत ज़्यादा कम कर दिया मैंने घर में यूज़ करना। लेकिन आज जब देखा, आज तो हंड्रेड के भी ऊपर जा रहे हैं। अदरक भी इतना ज़्यादा महंगा हो गया। अभी ठंड है, अदरक का यूज़ ज़्यादा होता है चाय में, तो मैं उसका बहुत ही कम यूज़ कर रही हूँ।
प्याज की मार वैसे तो लगातार रुलाती चली जा रही है। बांदा में भी प्याज के दाम अब सौ रुपए से ऊपर हो गए हैं प्रति किलो के। तो अब कहीं ना कहीं लोगों ने प्याज से, लहसुन से दूरी बना ली है। ढाई सौ रुपए किलो लहसुन बिक रही है। तो अब जो है, आइए हमारे साथ यहाँ के दुकानदार हैं, उनसे पूछते हैं कि आखिर क्या स्थिति है प्याज की और किस तरह से लोग अब इससे प्याज खरीद से दूरी बना रहे हैं, कितनी प्याज इनकी बिकती है इस समय और पहले इसकी क्या स्थिति थी। जी भैया, क्या स्थिति है इस समय प्याज की और पहले किस कैसे बिकती थी?
इस समय सौ रुपये किलो प्याज बिक रही है। पहले बिकती थी बीस रुपये किलो, पच्चीस रुपये किलो, तीस रुपये किलो तक, पंद्रह रुपये किलो, पंद्रह रुपये।
तो कितना फर्क पड़ा है लोगों की खरीद में?
अरे बहुत फर्क पड़ गया। ये मानिए कि बीस परसेंट रह गया सौ में।
पहले आप कितनी प्याज लेके आते थे वैसे?
पहले तो बिक जाती थी हमारी दो बोरी डेढ़ बोरी एक दिन में, अब बिकती है आधी बोरी, पच्चीस तीस किलो करीब बस।
एक चौथाई प्याज बिक्री हो गई है। तो कहीं ना कहीं जिस तरह से प्याज की मार इस समय सबको रुलाती चली जा रही है, तो बांदा में भी इस समय प्याज ने लोगों का प्याज का स्वाद लोगों की रसोई से दूर हो गया है। बांदा से अतुल मिश्रा, BHARAT SAMACHar.
चित्रकूट की पवित्र नदी मंदाकिनी की गंदगी को लेकर अब साधु संतों को चिंता होने लगी है। संतों ने अधिकारियों को पंद्रह दिनों की डेडलाइन दी है। संतों का कहना है कि अगर पंद्रह दिनों के अंदर सरकार मंदाकिनी को लेकर स्वच्छ करने को लेकर सीवर लाइन का कार्य नहीं करती है तो संत समाज आंदोलित होगा और मंदाकिनी के लिए जन जागरण का कार्य शुरू करेगा।
भारत में लोग नदियों की पूजा देवी और देवताओं के रूप में करते हैं, लेकिन विडंबना यह है कि नदियों के प्रति हमारा गहन सम्मान और श्रद्धा होने के बावजूद हम उसकी पवित्रता, स्वच्छता और भौतिक कल्याण बनाए रखने में सक्षम नहीं हैं। हमारी मातृभूमि पर बहने वाली कोई भी नदी प्रदूषण से मुक्त नहीं है। नदियों में प्रदूषण दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। कई नदियों में चलने वाली विभिन्न सरकारी परियोजनाओं के बावजूद जल प्रदूषण को प्रतिबंधित करने का कोई भी संभव परिणाम नहीं मिला है। धर्मनगरी चित्रकूट की लाइफलाइन मंदाकिनी नदी की गंदगी को लेकर के अब यहाँ के साधु संतों को चिंता होने लगी है, जिसके चलते संतों ने मंदाकिनी नदी के किनारे भरतघाट पर बैठक की और मंदाकिनी को निर्मल करने के लिए सख्त निर्णय लेते हुए दोनों प्रदेशों के अधिकारियों को सीवर लाइन का कार्य शुरू करने की पंद्रह दिन की डेडलाइन दी है। संतों का कहना है कि अगर पंद्रह दिनों के अंदर सरकार मंदाकिनी को स्वच्छ करने का कार्य शुरू नहीं करती है तो चित्रकूट का संत समाज आंदोलित होगा और मंदाकिनी के लिए जन जागरण का कार्य शुरू कर देगा।
चित्रकूट के समस्त जो विकास कार्य हो रहे हैं सबको बंद कराया जाए। पहले मंदाकिनी जी के लिए सीवर लाइन का काम चल, चालू किया जाए। मांग पूरी नहीं हो तो मांग पूरा कराने के लिए हम सब राम जी से बाध्य करेंगे सरकार को, प्रशासन को, प्रशासन को।
जीवनदायिनी मंदाकिनी नदी में जहां पर गंदा पानी जाने से प्रदूषण बढ़ रहा है, वहीं से पानी भी कम हो रहा है, जिसको देखते हुए यहां के संत समाज के साथ साथ आम जनमानस भी चिंतित है। पर्यावरणविद कादर उनीसा ने मंदाकिनी नदी को साइंटिफिक तरीके से स्वच्छ कर इसमें ऐसी मछलियां छोड़ने की सलाह दी है जो नदी की गंदगी को अपना भोजन बनाती हैं।
लेकिन सफाई से क्या होगा जब निरंतर गंदे नाले बह रहे हैं। यूपी एमपी बॉर्डर पर बड़ा नाला बह रहा है, आगे यूपी में कई जगह बह रहे हैं, एमपी में भी कई जगह है। पंद्रह दिन बाद अगर उन पर उचित कार्रवाई नहीं हुई तो सारे संत लोग आंदोलित होंगे।
संतों ने अधिकारियों को पंद्रह दिन का डेडलाइन दिया है। अब देखने वाली बात होगी कि संतों की दी गई डेडलाइन का क्या कुछ असर दिखता है। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat Samachar.
मुरादाबाद के इंजीनियरिंग कॉलेज के छात्रों ने दो हजार रुपए में एक ऐसी मशीन बनाई है जो सूखे, गीले, मेटलिक और प्लास्टिक के कचरे को छांटकर अलग अलग डस्टबिन में भेज देगी। वहीं छात्रों ने इसके साथ एक एप्लीकेशन भी बनाई है जो डस्टबिन के भर जाने पर उसको खाली करने के लिए मोबाइल ऐप पर मैसेज भेजेगी। छात्रों की माने तो उन्होंने इस मशीन को कचरे को रिसाइकल करने की प्रोसेस को आसान बनाने के लिए किया है। अलीगढ़ में पुलिस प्रशासन का अवैध हुक्का बारों पर एक्शन जारी है। आज अलीगढ़ के थाना सिविल लाइन क्षेत्र के अमीनिशा में पुलिस प्रशासन को मिली सूचना पर अल फलक रेस्टोरेंट में अवैध रूप से हुक्का बार पर छापेमारी की कार्रवाई की गई। इकतीस लोगों के साथ तीन स्टाफ के लोगों को गिरफ्तार किया गया, जिसमें कुछ छात्र बताए गए। मुजफ्फरनगर की बुढ़ाना कोतवाली क्षेत्र में चेकिंग के दौरान पुलिस और पशु चोरों के खिलाफ मुठभेड़ हो गई है। मुठभेड़ में पुलिस ने दो शातिर पशु चोरों को गिरफ्तार किया है, जबकि मुठभेड़ के दौरान चार शातिर मौके से फरार हुए। पुलिस ने चोरों के पास से पांच जानवर, तमंचे, कारतूस समेत सेंट्रो कार ये बरामद कर ली है।
सूचना पे वहाँ पे चेकिंग चल रही थी। एक सेंट्रो गाड़ी संदिग्ध आती हुई दिखाई दी, इसको रोकने का प्रयास किया और इससे मुठभेड़ हुई। इसमें दो बदमाश मौके पे ही पकड़े गए, एक दिलशाद और एक राशिद जो कोतवाली का है मुजफ्फरनगर का, और दो वहाँ सरफराज और इरफान, ये दोनों मौके से फरार हो गए हैं, की तलाश चल रही है। इनके ये शातिर किस्म के पशु तस्कर हैं।
बलरामपुर में प्याज की बढ़ती कीमतों और यूपी में कानूनी व्यवस्था के मुद्दे को लेकर सपा कार्यकर्ताओं ने सड़क पर उतरकर प्रदर्शन किया। पूर्व मंत्री एस पी यादव की अगुवाई में सपा कार्यकर्ताओं ने गले में प्याज की माला पहनकर जुलूस निकाली। एस डी एम कार्यालय पर पहुंचकर सरकार के विरोध में नारेबाजी की।
जमाखोरों को और काला बाजारियों को यूपी सरकार और केंद्र की सरकार संरक्षण दे रही है। यही कारण है कि प्याज के दाम जो दो महीना पहले, तीन महीना पहले बीस रुपया या पंद्रह रुपया किलो था, आज जो है एक सौ बीस से लेकर और दो सौ रुपये किलो बिक रहा है।
हाथरस में फिल्म पद्मावत की तर्ज पर अब फिल्म पानीपत को लेकर यानी पानीपत को लेकर विरोध बढ़ता जा रहा है। प्रदर्शनकारियों ने शहर के सासनी चौराहे स्थित आनंद टॉकीज थिएटर पर पहुंचकर प्रदर्शन किया। थिएटर में चल रही फिल्म पानीपत के प्रसारण को रुकवाया। प्रदर्शनकारियों ने थिएटर के बाहर जमकर विरोध प्रदर्शन करते हुए प्रदर्शनकारियों ने पानीपत फिल्म निर्माता पर महाराजा सूरजमल के चरित्र के साथ खिलवाड़ करने का आरोप लगाया है। और यहां वक्त एक छोटे से ब्रेक का है।